Hello friends, welcome back to Spot Success. Government ने कोरोना वायरस की फाइट को जारी रखते हुए अभी empowered groups और task force को बनाया है इस ताकि इस कोरोना वायरस स्प्रेड्स को कॉम्प्रिहेंसिव ढंग से डील किया जा सके। चलिए हम डिटेल में इस टॉपिक को एनालाइज करते हैं। फ्रेंड्स, कॉन्टेक्स्ट यही है, सीनियर सिविल सर्वेंट्स का ग्रुप गवर्नमेंट ने टेन empowered groups और स्ट्रेटेजिक task force को बनाया है to deal with this corona virus outbreak. अगर हम स्टेट की बात करें जो हाईएस्ट नंबर देखे गए हैं तो सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र और केरल में इन्फेक्शन के केस देखे गए हैं। अदर स्टेट्स की बात करें जहां पर केसेस पचास से ज़्यादा पाए गए हैं वो है कर्नाटक, तेलंगाना, राजस्थान, गुजरात एंड उत्तर प्रदेश। आप इस ग्राफ को देखिए फ्रेंड्स, जनवरी थर्टी को फर्स्ट केस देखा गया था इंडिया में और जीरो से या वन से हंड्रेड तक आने में पैंतालीस डेज लगे थे। और आप सोचेंगे हंड्रेड से पाँच सौ केस तक आने में सिर्फ नाइन डेज लगे थे और अब नाइन फाइव हंड्रेड से वन थाउजेंड केसेस आने में सिर्फ पाँच दिन लगे हैं। और संडे को friends highest number of cases देखे गए, एक सौ बत्तीस कोरोना वायरस केसेस डिटेक्ट किए गए और जो हमारे इंडिया में केसेस हैं वो वन थाउजेंड से आगे पहुंच चुके हैं। Till Sunday thirty four thousand nine hundred thirty one test were conducted for corona virus disease. तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स जो रेट है या ग्राफ है वो किस तरह से स्प्रेड हो रहा है डिसीज़ का। इसलिए गवर्नमेंट पूरी तरह से स्ट्रेटजी अपना रही है कम्युनिटी ट्रांसमिशन या स्टेज थ्री ना पहुंच सके वायरस की। अड़सठ ब्यूरोक्रेट्स लीड करेंगे फ्रेंड्स इन task force को, जो टेन empowered groups हैं और स्ट्रेटेजिक task force हैं, इनमें टोटल मिला के अड़सठ ब्यूरोक्रेट्स हैं ताकि कॉम्प्रिहेंसिव ढंग से इस वायरस के पेंडेमिक को कंटेन किया जा सके। यह टास्क जो एन टेन empowered ग्रुप है फ्रेंड्स वो हेड किए जाएंगे सेक्रेटरीज के द्वारा जो डिफरेंट गवर्नमेंट मिनिस्ट्रीज और डिपार्टमेंट से होंगे। और यह फ्रेंड्स स्पेसिफिक इशू पर फोकस करेंगे और गवर्नमेंट को टाइम टू टाइम सजेशन भी प्रोवाइड करेंगे थ्रू वीडियो फ्रिक्वेंस कॉन्फ्रेंसिंग और मीटिंग्स। इनका काम होगा फ्रेंड्स जो भी इनको एरिया दिया गया है उन पर फोकस करें और इनको ऑटोनॉमी ऑटोनॉमी भी दी गई है फ्रेंड्स कि अपने हिसाब से एक्ट कर सकते हैं और डिसीजंस भी ले सकते हैं। अगर हम task force की बात करें तो इसमें सिक्स मेंबर्स होंगे और इसका काम होगा फ्रेंड्स स्ट्रेटेजिक इश्यूज पर फोकस करना। यह डायरेक्टली रिपोर्ट करेगा friends task force prime ministers को और इसको भी पावर दी गई है कि यह डिसीजंस ले सकता है। फ्रेंड्स यह गवर्नमेंट की स्ट्रेटजी है, प्लानिंग कर रही है गवर्नमेंट और पूरी मशीनरी को भी लगा रही है ताकि हम अपने एफर्ट्स को कंसंट्रेट कर सकें और डिसीज़ के इम्पैक्ट को मिनिमाइज़ कर सकें। अब हम कुछ स्टेप देख लेते हैं गवर्नमेंट की स्ट्रेटजी कि गवर्नमेंट ने अब तक किस स्ट्रेटजी को फॉलो किया है कोरोना वायरस डिसीज़ के पेंडेमिक को रोकने के लिए। गवर्नमेंट सबसे पहले हॉटस्पॉट्स को आइडेंटिफाई किया है, ऐसे प्लेसेस जहां पर इन्फेक्शन सबसे ज़्यादा देखे जा रहे हैं। तो यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री ने अब हॉटस्पॉट को आइडेंटिफाई किया है वहाँ और वहाँ पर रिगरस क्लस्टर आइसोलेशन किया जा रहा है ताकि कम्युनिटी ट्रांसमिशन ना हो।
सेकंड स्ट्रेटजी अगर गवर्नमेंट की देखें तो health risk profiling mechanism follow कर रही है गवर्नमेंट। ऐसे माइग्रेंट्स जो एक स्टेट से या सिटीज से विलेज की तरफ जा रहे हैं इक्कीस डे लॉकडाउन में, और कुछ इंटरनेशनल पैसेंजर्स की भी फ्रेंड्स हेल्थ रिस्क प्रोफाइलिंग की जाएगी। फ्रेंड्स इन जो माइग्रेंट्स हैं इंटर स्टेट जो जा रहे हैं विलेज सिटी सिटी से विलेज की तरफ, उनको स्टेट बॉर्डर्स पर रोका जाएगा और सबसे पहले उनको आइसोलेशन फैसिलिटी में रखा जाएगा। फिर वहाँ पर उनको पॉजिटिव टेस्ट टेस्ट किया जाएगा। अगर वो पॉजिटिव टेस्ट पाए जाते हैं फ्रेंड्स तो चौदह डेज होम क्वारंटाइन पर उनको रखा जाएगा और रिगरस मॉनिटरिंग भी की जाएगी। फ्रेंड्स यह एक्सरसाइज बहुत ही क्रूशियल है, पर्टिकुलरली इस फेज़ में जब जो रेट ऑफ स्पीड स्पीड है डिसीज़ की स्प्रेड की वो ज़्यादा बढ़ती जा रही है, तो इस, इस स्प्रेड को रोकने के लिए ताकि कम्युनिटी ट्रांसमिशन ना हो, यह फ्रेंड्स एक्सरसाइज काफ़ी क्रूशियल हो जाती है। और जो भी इंडिविजुअल्स ट्रैवल कर रहे हैं सिटीज़ से विलेज की तरफ, तो उनको हेल्थ प्रोफाइलिंग करना बहुत ही आवश्यक है। सेपरेट ट्रीटमेंट फैसिलिटी बनाई जा रही है कोरोना वायरस पेशेंट्स के लिए। सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्टेट गवर्नमेंट को यह डायरेक्शन दिया है कि यह सेपरेट ट्रीटमेंट फैसिलिटी को बनाया जाए ताकि क्रॉस इन्फेक्शन को रोका जा सके। एक और स्ट्रेटजी फ्रेंड्स गवर्नमेंट की अगर हम देखें तो हेल्थ लॉजिस्टिक को रेगुलरली अपडेट किया जा रहा है। एसेंशियल इक्विपमेंट्स जैसे वेंटिलेटर्स, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स, इन सब का मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ा दिया गया है। और नेशनल फार्मास्यूटिकल्स प्राइसिंग अथॉरिटी ने स्टेट गवर्नमेंट्स के भी कोऑर्डिनेशन की मांग की है कि जो मैन्युफैक्चरिंग है ग्लव्स, हैंड सैनिटाइजर्स की, वो बराबर होती रहे ताकि शॉर्टेज ऑफ these products ना हो। अगर हम ओवरऑल देखें तो गवर्नमेंट की स्ट्रेटजी है फ्रेंड्स कि ह्यूमन कैपिटल को बीच में रखा जाए, और गवर्नमेंट ने अभी रेगुलरली मॉनेटरी फंड भी जारी किया है जैसे पीएम केयर्स फंड, और वन पॉइंट सेवन लाख करोड़ को भी फाइनेंस मिनिस्ट्री ने अभी अनाउंस किया है और उस एक स्कीम को लॉन्च किया है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना। ये था फ्रेंड्स एनालिसिस हमारे इस टॉपिक का। Thank you, thank you very much for discussion.